गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का RVedu Tube क्लास में। तो स्टूडेंट, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं कि ये सीरीज चल रही है एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस की, चैप्टर नंबर 9 क्लास 8 की, और उसमें मैं एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन एक्सरसाइज 9.1 से है। तो आज हम इस क्वेश्चन को देखेंगे। और इस video को शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ, मैंने बहुत सारे चैप्टर की PLAYLIST बना रखी है, square and square root, cube and cube roots की। आप मेरे PLAYLIST में जाकर के VIDEOS को देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस video को और देखते हैं इसमें हमसे क्या पूछा गया। ठीक है, तो आप जैसा कि देख पा रहे हैं कि इस क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है classify the following polynomials as monomial, binomial, trinomials, which are polynomials do not fit in any of these categories, these three categories. तो वो थ्री कैटेगरी कौन कौन सी है? मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल। मतलब जो मोनोमियल नहीं है, जो बाइनोमियल भी नहीं है और जो ट्राइनोमियल नहीं है, वो कौन कौन से हैं? तो चार हमें बताने हैं, एक मोनोमियल, एक बाइनोमियल, एक ट्राइनोमियल और एक तीसरा जो इन तीनों में नहीं आता है। चलो फिर देखते हैं। अब देखो आपको क्या देखना है, बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर मोनोमियल कौन सा होगा और बाइनोमियल कौन सा होगा, तो उसको कैसे पहचानोगे? देखो मोनोमियल और बाइनोमियल आप एडिशन साइन और सब्ट्रैक्शन साइन, प्लस और माइनस से पहचानोगे। अगर प्लस आ गया है बीच में तो समझो कि यहाँ से जो टर्म है वो सेपरेट सेपरेट हो रहा है। टर्म क्या होता है? कॉफिस कॉफिशियंट और वेरिएबल्स का मल्टीपल होता है, फैक्टर्स होता है। ठीक है, तो चलो फिर देखते हैं। सबसे पहले हम शुरू करेंगे मोनोमियल से। ठीक है, सबसे पहले हम शुरू करेंगे मोनोमियल से, सॉल्यूशन monomials. ठीक है, मोनोमियल को हिंदी में कहते हैं एक पद। तो यहां पर सबसे पहले आप देखो तो ये x plus y प्लस आ गया, क्या आ गया? प्लस आ गया, मतलब एक टर्म ये है, एक टर्म ये है, तो ये तो नहीं हो सकता। हाँ ये है, इसमें कोई भी प्लस या माइनस नहीं है, तो एक प्लस यहाँ पर आगे है, ये एक टर्म है। ठीक है, तो एक तो हो जाएगा हमारे पास 1000। उसके बाद ये देखो यहाँ पर एक दो तीन, तीन बार प्लस आया है, मतलब चार टर्म है। कौन कौन से? X, x square, x cube, x raise to the power 4, तो ये भी नहीं होगा मोनोमियल में। इसमें भी देखो प्लस आया है, एक टर्म दो टर्म, ये भी नहीं होगा मोनोमियल में, ये तीन टर्म, ठीक है, यहाँ भी नहीं होगा। तो इस प्रकार से आप देखोगे कि जो मोनोमियल है वो यहाँ पर है। देखो यहाँ पर प्लस या माइनस नहीं है, मतलब एक ये मोनोमियल है, ठीक है। मोनोमियल आपको प्लस या माइनस साइन से ही अलग करना है, यही आपको पता कर पाओगे, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, पी क्यू आर। अब और कहीं पर मोनोमियल दिख नहीं रहा है तो हम बाइनोमियल की बात करते हैं। binomials मतलब होता है टू टर्म, है ना, कितने टर्म, टू टर्म। हिंदी में इसको बोलते हैं द्विपद, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखोगे प्लस है तो एक पद और दो पद, यानी कि एक टर्म दो टर्म, तो इसमें दो टर्म है, तो एक ये हो जाएगा हमारा बाइनोमियल x+y। और आगे चलेंगे तो देखो इसमें चार टर्म है, एक दो तीन चार, तो ये नहीं होगा। ये देखो इसमें तीन टर्म है, ये भी नहीं होगा। हाँ ये यहाँ पर दो टर्म है, two i minus three y square. देखो ये माइनस साइन से सेपरेट हो रहा है ये वाला, तो ये होगा एक binomial two i minus three y square. अगर आप यहाँ पे देखोगे तो two i minus three y square और ये भी इसी में है प्लस फोर वाई क्यूब, तो ये भी नहीं होगा, इसमें तीन टर्म है, ये भी तीन टर्म है, हाँ ये है दो टर्म, ये वाला, तो ये क्या हो जाएगा four z minus fifteen z square, ठीक है। इसमें एक दो तीन चार, देखो प्लस से सेपरेट हो रहा है तो इसमें चार टर्म है, ये भी नहीं होगा। हाँ यहाँ पर देखो पी स्क्वायर क्यू और प्लस पी क्यू स्क्वायर, इसमें दो टर्म दिख रहे हैं, तो ये होगा P square Q plus P Q square, ठीक है, एक टर्म ये होगा। यहाँ पर अगर आप देखो तो two P plus two Q, ये भी एक बाइनोमियल होगा, ठीक। चलो आगे देखते हैं हम ट्राइनोमियल कौन सा होगा। trinomials का मतलब होता है तीन पद, है ना, यानी कि थ्री टर्म्स। तो यहाँ पर देखो अब यहाँ पर इसमें फोर टर्म है, वन टू थ्री, तो ये एक ट्राइनोमियल होगा, means seven plus y plus five x, ठीक है। थोड़ा और आगे जाएँगे तो हमको देखो एक दो और तीन यहाँ पर मिलेगा, तो ये भी एक ट्राइनोमियल है क्योंकि इसमें थ्री टर्म्स हैं, two i minus three y square plus four y cube, ठीक है। और आगे चलेंगे तो देखो एक दो तीन, देखो ये माइनस से अलग हो रहा है और ये प्लस से अलग हो रहा है, तो आपको प्लस और माइनस का साइन ही देख के समझ आना है कि एक टर्म होगा, तो ये एक ट्राइनोमियल होगा five x minus four y plus three x y, ठीक है। आगे हम देखेंगे तो यहाँ पर बाकी सब नहीं है, ठीक है, यानी कि ये वाला हमने हो गया और ये वाला भी हो गया और ठीक है। अब हम बात करते हैं कि भाई देखो ये जो थे बाइनोमियल, मोनोमियल और ट्राइनोमियल ये तो हो गए, तो भाई अब अदर कौन सा होगा जो इस कैटेगरी में फिट नहीं होगा? तो अब अदर्स वो होगा जो पॉलिनोमियल होगा, ठीक है, क्या होगा? पॉलिनोमियल होगा। देखो वैसे तो मोनोमियल, बाइनोमियल, ट्राइनोमियल भी एक पॉलिनोमियल है, लेकिन यहाँ तक एक स्पेशल कैटेगरी होती है। इसके बाद हम स्पेशल कैटेगरी में न रख के सबको पॉलिनोमियल में रख देते हैं। तो पॉलिनोमियल में ट्राइनोमियल के बाद फोर टर्म आ जाएगा, जैसे कि यहाँ पर एक दो तीन चार, चार टर्म है। कौन कौन से? X plus x square plus x cube plus x raise to the power four. एक तो ये हो गया, ये हो गया। अब हम आगे देखेंगे कि और कौन सा बच गया। ये भी हो गया, ये भी हो गया है, ये भी हो गया है, ये बच गया है ना। तो इसमें कितने हैं? एक दो तीन चार, A B plus B C plus C D और प्लस डी ए, ठीक है। इसके बाद कोई टर्म हमारे पास बचा नहीं है, हमने सबको राइट कर लिया है, ठीक है। तो ये हो गए हमारे पास फोर कैटेगरीज। जो एक टर्म है वो मोनोमियल में आ गया, जिसमें दो टर्म है वो बाइनोमियल में, जिसमें तीन टर्म है वो ट्राइनोमियल में, और जिसमें तीन टर्म से ज़्यादा है, चाहे चार टर्म हो चाहे पांच टर्म हो, यानी कि फोर टर्म्स आर फाइव टर्म्स, वो polynomials में आ जाएंगे। Polynomials को हिंदी में कहते हैं बहुपद, ठीक है। तो अब आप समझ गए होंगे, आप इसको राइट डाउन कर लीजिए। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूं कि आप लोगों ने इसे राइट डाउन कर लिया होगा। अगर यह video आप लोगों को अच्छा लगा है तो video को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर आपको किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में क्वेश्चन पूछें, और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, दोस्तों को भी शेयर कर दें, लाइक ज़रूर कर दें, ठीक है। मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।